नमस्कार, BCN NEWS के Din Vishesh कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में स्थित एक केंद्रीय विश्वविद्यालय है। इस विश्वविद्यालय की स्थापना बनारस हिंदू विश्वविद्यालय एक्ट क्रमांक 16 सन 1915 के अंतर्गत हुई थी। पंडित मनमोहन दास मालवीय ने काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना का प्रारंभ 1904 में किया, जब काशी नरेश महाराज प्रभु नारायण सिंह की अध्यक्षता में संस्थापकों की प्रथम बैठक हुई। 1905 में विश्वविद्यालय का प्रथम पाठ्यक्रम प्रकाशित हुआ। इसे काशी हिंदू विश्वविद्यालय भी कहा जाता है। आज ही के दिन 1921 में प्रिंस ऑफ वेल्स ने इसका उद्घाटन किया।
जनवरी 1906 में कुंभ मेले में मालवीय जी ने त्रिवेणी संगम पर भारत भर से आई जनता के बीच अपने संकल्प को दोहराया। कहा जाता है कि वही एक वृद्धा ने मालवीय जी को इस कार्य के लिए सर्वप्रथम एक पैसा चंदे के रूप में दिया। डॉक्टर एनी बेसेंट काशी में विश्वविद्यालय की स्थापना में आगे बढ़ रही थी। इन्हीं दिनों दरभंगा के राजा महाराज रामेश्वर सिंह भी काशी में शारदा विद्यापीठ की स्थापना कराना चाहते थे। इन तीन विश्वविद्यालयों की योजना परस्पर विरोधी थी। अतः मालवीय जी ने डॉक्टर बेसेंट और महाराज रामेश्वर सिंह से परामर्श कर अपनी योजनाओं में सहयोग देने के लिए उन दोनों को राजी करा लिया। फलस्वरूप बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी सोसाइटी की 15 दिसंबर 1911 को स्थापना हुई, जिसके महाराज दरभंगा अध्यक्ष, इलाहाबाद उच्च न्यायालय के प्रमुख बैरिस्टर सुंदरलाल सचिव, महाराज प्रभु नारायण सिंह, पंडित मदन मोहन मालवीय एवं डॉक्टर एनी बेसेंट सम्मानित सदस्य थी। इसका उद्घाटन 13 दिसंबर 1921 को प्रिंस ऑफ वेल्स ने किया था। पंडित मदन मोहन मालवीय ने 105 साल पहले 1916 में काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। तब इसका कुल मिलाकर एक ही कॉलेज था, सेंट्रल हिंदू कॉलेज, और आज यह विश्वविद्यालय 15 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला हुआ है, जिसमें 100 से भी अधिक विभाग है। इसे एशिया का सबसे बड़ा आवासीय विश्वविद्यालय होने का गौरव हासिल है। महामना पंडित मालवीय के साथ ही सर्वपल्ली राधाकृष्णन और एनी बेसेंट ने भी विश्वविद्यालय की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और लंबे समय तक विश्वविद्यालय से जुड़े रहे।
भारत के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री लक्ष्मीचंद्र जैन ने 1948 में कमला देवी के साथ एक इंडियन कोऑपरेटिव यूनियन की स्थापना की। 1968 में उन्होंने एक कंसल्टिंग फर्म भी खड़ी की, जो किसानों तथा कारीगरों की सलाहों पर सरकारी तथा गैर सरकारी कामकाज में मदद करती थी। उन्हें लोक सेवा के लिए उन्नीस सौ नवासी रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आज ही के दिन 13 दिसंबर 1925 को दिल्ली में उनका जन्म हुआ।
लक्ष्मीचंद्र जैन का जन्म 13 दिसंबर 1925 को दिल्ली में हुआ था। उनके पिता का नाम फूलचंद जैन था तथा उनकी माता का नाम चमेली देवी था। वे अपने माता-पिता के चार संतानों में सबसे बड़े थे। लक्ष्मीचंद्र के माता-पिता दोनों ही सक्रिय स्वतंत्रता सेनानी थे तथा उन्हीं के जरिए लक्ष्मीचंद्र जैन ने भी यह संस्कार पाया था। राष्ट्रीय भावनाओं की बुनियाद को लेकर उनकी कुछ स्मृतियां तथा संस्मरण रोचक है। उनकी पत्नी का नाम देविका था। लक्ष्मीचंद्र जैन की शिक्षा उन्नीस सौ उनतीस में शुरू हुई। उन्होंने जैन संस्थापित प्राइमरी तथा सेकेंडरी स्कूलों में दिल्ली में ही पढ़ाई की। वह एक प्रतिशाली छात्र थे तथा क्लास के हेड बॉय बनाए गए थे। उन्नीस सौ उनतीस में लक्ष्मीचंद्र ने दिल्ली यूनिवर्सिटी के हिंदू कॉलेज में प्रवेश लिया। शुरू में उन्होंने मेडिकल विषयों से पढ़ाई शुरू की, लेकिन दो साल बाद वह इतिहास तथा दर्शन शास्त्र पढ़ने लगे। व्यवहारिक अर्थशास्त्र पर इनकी जबरदस्त पकड़ थी, जिसका उन्होंने जीवन में बहुत उपयोग किया।
स्मिता पाटिल एक ऐसी अदाकारा थी जिनके नाम पर आज फिल्म जगत में अवार्ड भी दिए जाते हैं। Smita Patil award, Smita Patil film, television और थिएटर हर जगह अपने अभिनय से लोगों को कायल करती थी। हिंदी और मराठी अभिनेत्री स्मिता पाटिल को पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। आज ही के दिन 1988 में उनका निधन हुआ।
17 अक्टूबर 1955 को एक राजनेता के घर पैदा हुए स्मिता को हिंदी सिनेमा की बेहतरीन अदाकारा माना जाता है। स्मिता ने महिला प्रधान रोल निभाकर नायिकाओं के लिए एक नई राह का आगाज किया था। स्मिता ने हिंदी के साथ-साथ बंगाली, गुजराती, मराठी, मलयालम और कन्नड़ फिल्मों में भी काम किया था। महज 10 बरस के फिल्मी करियर में स्मिता ने कई यादगार फिल्में बॉलीवुड को दी। कम समय में ही स्मिता ने वह काम कर डाला था जिसके लिए उन्हें सदियों तक याद रखा जाएगा। बचपन से ही स्मिता पाटिल को एक्टिंग और ड्रामा का शौक था। थिएटर की प्रसिद्ध आर्टिस्ट रही स्मिता ने सन 1975 में प्रसिद्ध फिल्मकार श्याम बेनेगल की फिल्म चरणदास चोर से एक्टिंग करियर की शुरुआत की। 1985 में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित एक्ट्रेस पर्दे पर गंभीर अदाकारी के लिए जानी जाती थी, लेकिन अपनी पर्सनल लाइफ में स्मिता काफी जिंदा दिल थी। जैसे ही कैमरा के सामने आती और एक्शन सुनती, पूरी तरह से फिल्म के कैरेक्टर में समा जाती थी। 13 दिसंबर 1986 वह मनहूस घड़ी थी जब हिंदी सिनेमा की इस महान अभिनेत्री ने बेहद कम उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया। मीडिया की खबरों की माने तो स्मिता पाटिल हमेशा चाहती थी कि उनके मरने के बाद सुहागन की तरह उन्हें तैयार किया जाए। स्मिता ने एक बार अपने मेकअप आर्टिस्ट दीपक सावंत से कहा था कि जब मैं मर जाऊं तो मुझे सुहागन की तरह तैयार करना। दीपक ने मीडिया से बात करते हुए दुख जताया था कि मुझे क्या पता था कि मुझे ऐसा काम करना पड़ेगा जिसे शायद ही दुनिया के किसी मेकअप आर्टिस्ट ने किया हो। मैंने उनके मरने के बाद अंतिम इच्छा पूरी करते हुए स्मिता का सुहागन की तरह मेकअप किया था।
BCN news के Din Vishesh कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।